Hello everyone, welcome back to the vlog. और ये व्लॉग है NDVSU JABALPUR का। सो हम मेरे घर तमनार से निकल चुके थे रायगढ़ के लिए और हम अभी बस में थे। हम जिंदल कॉलोनी से जा रहे थे रायगढ़ के लिए और ये हमारी बस रुकी थी और वापस चल चुकी है। ओके, सो हम आ चुके हैं हमारे स्टेशन के पास। पूरा व्लॉग मैंने शूट नहीं किया है क्योंकि बहुत लंबा हो जाता। हमारे घर से दो घंटे का रास्ता है रायगढ़ का और हम स्टेशन पहुंच चुके हैं। फाइव फिफ्टी के आसपास सुबह सुबह हम स्टेशन पहुँचे थे एंड वहाँ से हमने फिर अपनी ट्रेन पकड़ी और ट्रेन चल चुकी है एंड अब हमारी ट्रेन रायगढ़ को बाय बाय कर रही है। और किसी की ट्रेन मिस हो चुकी थी जो कि ये लोग थे, जिसमें एक दीदी ने कहा भी कि मैं नहीं चढ़ पाऊँगी। आपने सुना होगा शायद से, वीडियो में सुनाई दे रहा है वैसे। और ये हम निकल चुके हैं रायगढ़ से, बाय बाय। ये जो पीछे ग्रीन कलर की बिल्डिंग है ना, वो जिंदल की है, जिंदल का कोल ब्लॉक है वो। और अब आ रही है चलती हुई ट्रेन और ये बहुत ही जल्दी निकल गई थी। <laughs> और फिर हमें मिली ट्रेन में ये क्यूट सी लड़की जो कि अपनी धुन में मस्त थी और डांस कर रही थी। और फिर उसे पता लग गया कि मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ और <laughs> मैंने रिकॉर्ड करना बंद कर दिया। <laughs> और ये पुल जो हमेशा ही दिख जाता है ट्रेन से ट्रैवल करते टाइम। और ये हम पहुंच चुके थे बिलासपुर। बिलासपुर से मुझे अपने घर जाना था शहडोल और फिर उसके बाद वहाँ से हमें जाना था Jabalpur मेरे चाचा और चाची के साथ। और हम बिलासपुर पहुंच ही चुके हैं बस। और जर्नी काफ़ी लंबी हो गई थी। मैं ये दिखाना चाह रही थी, जैसे रायगढ़ से निकलते टाइम मैंने शूट किया था तो रायगढ़ का वो येलो कलर के बॉक्स में स्टेशन का जो नाम लिख के आता है, वही मैं इधर भी शो करना चाह रही थी कि बिलासपुर का भी वो नाम लिख के आए। बट मेरे साथ बहुत बड़ा प्रैंक हो गया। वो क्या प्रैंक हुआ वो आपको आगे पता चलेगा। सो, ये हो रहा है मेरे साथ प्रैंक और ये आ गया प्रैंक। <laughs> ट्रेन ही सामने आ गई। और ये हम आ चुके थे Jabalpur, सुबह के सिक्स फिफ्टी हो रहे थे। और मैंने शहडोल से Jabalpur का व्लॉग शूट नहीं किया था क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा टायर्ड हो चुकी थी और मुझे ऐसा भी लग रहा था कि इतना ट्रेन कौन ही देखेगा। वैसे ये भी एक ट्रेन आ ही रही है तो मैंने सोचा कि ये अच्छा मोमेंट है शूट करने के लिए, तो मैंने शूट कर लिया था। और अब हम चलेंगे स्टेशन के बाहर। ये स्टेशन से बाहर निकलते ही एक गेस्ट हाउस है, नीलांबरी गेस्ट हाउस करके, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, जो कि राइट साइड में दिख रहा था। एंड uh, हमको सीधे सीधे रोड जाना है। कॉलेज बहुत ही पास है स्टेशन के, लाइक सेवन मिनट्स का रास्ता होगा ऑलमोस्ट, और हम बहुत जल्दी कॉलेज पहुंच जाएंगे।
और ये हम पहुंच चुके हैं हमारे college, जो कि है college of veterinary science and university Jabalpur. हाँ, अब उसका नाम चेंज हो गया है, Nanaji Deshmukh veterinary science and university Jabalpur, मुझे पता है, पर पहले मेरे मुँह से वो निकल गया, I am sorry. और नाना जी का एन टूटा हुआ था और देशमुख का डी। <laughs> बट ओवरऑल college बहुत सुंदर था। ये भैया रजिस्ट्री कर रहे थे college की, मतलब कि हम जा रहे हैं। ये मेरे चाचा चाची थे मेरे साथ में। और ये था college का एंट्रेंस जो कि बहुत ही सुंदर था। और Jabalpur में उतनी ठंड नहीं थी, बट शहडोल में काफ़ी ठंड थी। एंड uh, बहुत सारे अशोक के पेड़ लगाए थे जो कि देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी लग रही थी। मुझे ओवरऑल college बहुत पसंद आया देखने में, मतलब बाहर से तो बहुत अच्छा था, अब अंदर से जैसा भी हो। एंड then यहाँ पे ये जो सामने वाइट कलर की बिल्डिंग दिख रही है ना, वो नया गर्ल्स हॉस्टल बन रहा था अभी। हमने पूछा तो उन्होंने कहा अभी चार पाँच महीने मिलेंगे, मतलब चार पाँच महीने लगेंगे हॉस्टल को बनने में। एंड uh, अभी हमें हॉस्टल अलॉट नहीं किया है, कहा है कि हम आपको बता देंगे जब खाली होगा तो। सो, अभी तक तो गर्ल्स हॉस्टल अलॉट नहीं हुआ है। आगे देखते हैं, होप सो कि जल्दी मिल जाए। क्लासेस जो हैं college की वो फर्स्ट फैब से स्टार्ट होने वाली है, मैंने पूछा था उनसे। कट नहीं किया है क्योंकि मुझे पूरा भरोसा था कि आप लोग ज़रूर देखोगे, college ही तो देखना है मेन। और ये जो बिल्डिंग थी ना वाइट वाली, यही है गर्ल्स हॉस्टल जो नया अभी बन रहा है। और जो पुराना वाला है उसका नाम है दुर्गावती गर्ल्स हॉस्टल, जो कि मैंने देखा, बट मुझे वो काफ़ी छोटा लग रहा था। बाकी अंदर से जैसा हो, अंदर से हमें देखने को नहीं दिया, हमें जाने भी नहीं दिया अंदर। एंड ये कैंपस था उधर का। एंड इधर डीन रेसिडेंस था, काफ़ी अच्छा था। एंड हमें जाना था अभी डीन ऑफिस में, मतलब डीन ऑफिस के पास जाना था। हम नौ बजे ही पहुंच गए थे college. एंड जो रजिस्ट्री थी वो ग्यारह बजे से होनी थी, लाइक कि हमारा एडमिशन का सारा प्रोसेस ग्यारह बजे से शुरू होना था। और काफ़ी बच्चे आए थे लाइक एडमिशन के लिए। मुझे पता नहीं था, मुझे लगा ना कि गर्ल्स नहीं आएंगे एक्चुअली, क्योंकि मैंने सुना है कि वेटनरी में ज़्यादा गर्ल्स एडमिशन नहीं लेती, बट काफ़ी गर्ल्स मिली थी और मेरी एक से अच्छी जान पहचान भी हो गई थी। और ये डिपार्टमेंट था school of wild life forensic and health का। और काफ़ी सारे डिपार्टमेंट थे अंदर, लाइक मुझे पता नहीं था इतना बड़ा होगा, बट काफ़ी अच्छा था अंदर से। एंड काफ़ी स्टूडेंट्स खड़े थे, शायद वो वीडियो में क्लियर नज़र नहीं आ रहे हैं। और जितनी थकान मुझे स्टेशन से college तक आने में नहीं हुई थी, उससे ज़्यादा थकान मुझे college के गेट से डीन ऑफिस तक जाने में हो गई थी। इवन तो काफ़ी पास था, ठीक है, पर थकान हो गई थी यार। <laughs> और बहुत ज़्यादा नर्वस भी हो गई थी मैं कि मतलब हाँ अब फाइनली मैं college में एडमिशन लेने जा रही हूँ, इसलिए थोड़ी नर्वसनेस भी थी। एंड I thought कि काफ़ी लोग मुझे जान भी रहे होंगे क्योंकि मैंने एक शॉर्ट डाला था जो ग्रुप में काफ़ी लोगों ने देखा था। सो, मुझे ऐसा लग रहा था कि हाँ माइट भी लोग मेरे को जान रहे होंगे, मेरी शक्ल से पहचान गए होंगे कि ये वही यूट्यूब वाली है। <laughs> और ये जो सामने बिल्डिंग दिख रही है अभी, ये था department of veterinary pharmacology and toxicology, जो कि बहुत छोटा दिख रहा था पर अंदर से बड़ा होगा ऑब्वियसली। काफ़ी इंटरेस्टिंग था, लाइक मैंने पूरा घूमा तो मुझे नहीं पता था कि इतना इंटरेस्टिंग होगा सब कुछ। और ये डीन ऑफिस के सामने हम पहुँच चुके और फिर जब हमारे डीन आए तो हम यहाँ पहुँचे। यहाँ पे एडमिशन के प्रोसेस चालू हो चुके थे और फिर यहाँ पे हमने हमारे डॉक्यूमेंट्स फिल किए एंड then यहाँ पे फ़ीस डिपॉजिट करनी थी। ये लाइब्रेरी थी जो कि काफ़ी अच्छी थी, यहाँ पे सारी बुक्स थी। और मैं इतने अच्छे से कॉलेज में शूट नहीं कर पाई थी क्योंकि काफ़ी डॉक्यूमेंट्स मिसिंग थे जो प्रिंट करा के लाने थे। और हम स्टेशन वापस आ चुके थे, वापस शहडोल जा रहे थे और ये थोड़ी मस्ती चल रही थी। और ये वापस आते टाइम का है। और जैसा कि मैंने बताया शहडोल में काफ़ी ठंडी थी तो हम आग सेक रहे थे घर आने के बाद। And so bye bye, next vlog में मिलते हैं, स्टे ट्यून्ड और कॉलेज में मिलते हैं, बाय।